नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेश आज 12 अक्तूबर सोंवार दोपहर एक बजे राजस्थान की खास खबरें बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें फाइटर न्यूस को और प्रैस करें बेल आइकन को राजसान एटीस ने जैपूर, नागोर, हैदराबाद और दिल्ली में दबिश देकर 14 स्टोरियों को गिरफतार किया है जबकि दिल्ली में नागोर से कुछ स्टोरिये फरार होगे एटीस के एडीजी अशोक राठोड ने बताया कि पकड़े के स्टोरी के विदेशों में संपर्क होने की बाद भी सामने आई है इस मामले में एटीस ने मैच फिक्सिंग के संभावना जताई है इसके साथ ही कारवे के दुरान पहली दबिश के साथ सब जगे एक साथ लाइन बंध हो गई एटीस की टीमों ने तेलंगाना के हैधराबाद से साथ जयपूर के जगतपूरा से पांच और सोडाला से दो स्टोरियों को पकड़ा है और नागोर और दिल्ली में फरार हुए स्टोरियों के तलाश के लिए दबिश दे जा रही है पकड़े के आरोपियों में जैपुर के विशाली नगर के पंकत सेतिय वे बिहार के मनोज पासवान, रामनगरिया से बीका ने निवासी गिरिश्चन, उजवल, राहुल, संतोष, सुराना वे बिहार के धरबंगा के संजीत को गिरफतार किया गया है स्वेज फारम से निव सांगा ने रोड के देवेंदर वे मुंबई के रजेंदर भी प्रकड़े गए हैं, इनके कबजे से कई लैप्टॉप वे मुबाइल फोन सहीत, इलक्ट्रोनिक उपकर्ण बरामद हुए हैं राजिस्तान हाई कोट ने एक मासुम की कस्टरी से जुड़े मामले में भरतपूर एसपी को आदेश दिये हैं कि वे बच्चे और उसके पिता को कोट में उपस्तिती सुनिश्चित करवाई, ऐसा नहीं करने पर एसपी को कोट में हाजर होने की आदेश दिये गए हैं मासुम की कस्टरी को लेकर अदालत ने बच्चे के साथ माता पिता को हाई कोट के उपराज की और धिवक्ता की कराले में उपस्तित रहने का अदेश दिया हैं मामला साधे 4 साल की मासुम की कस्टरी से जुडा हुआ है जिसमें मानी हाइकोट में बंदी पर्त्यक्षी करन याची का दायर की गई है जिसमें कहा गया है कि उसके बच्चे को जबरन अलग किया गया है बच्चे को उसके पिता जुलाई में अपने साथ उत्तर परदेश ले आईवे पर अलसुबे विभाग ने करीब एक दर्जन बज्री और ग्रिट के ओवरलोर ट्रक पकड़े हैं। विभाग ने इनका चलान किया वहीं कई ट्रकों को सीज करने की कारवाई किये गई। जोद्पुजले की सदर कोतवाली थाना पुलिस ने बडलो का चौक जाखण की हवेली स्थित मकान में दबिश देकर आईपील मैच पर सट्टा लगा रहे हैं एक युवक को गिरफतार किया। सहाइक पुलिस एक्ट देरावर सिंग सोडा ने बडलो का चौक जाखण की हवेली स्थित मकान में आईपील मैच पर सट्टा बुक होने की सूशना मिली। सूशना पर पुलिस ने वहाँ चापा मारकर रोशेंदर सिंग को गिरफतार किया है। मौके से एक LED, 11 मुबाइल लाइनों से जुड़ी एक अटैची, एक टैबलेट, दो बेसिक फोन और 27,000 रुपे जप्ट किये गए हैं। दो रिजिस्टर में 12 करोड 28,93,411 रुपे का हिसाब मिला है। त्योहारी मौके पर शुड़ के लिए युद्ध अभियान आज से शुरू हो गया। जानकारी के इंसर त्योहारी सीजन को देखती हुए, मिलावटी मावे की रोक्ताम के लिए यह अभियान आज से। परदेश भर में 16 अक्तूबर तक चलेगा। अभियान को लेकर सभी CMHो को निर्देश चारी किये गए हैं। वहीं इसकी हर दिन की रिपोर्ट मुक्याले को भी बेजनी है। दूंगरपुचिले के बाल संप्रेशन ग्रह की क्वारंटेन सेंटर से दो बाल अप्चारी कमरे के बहार तैनात दो होमगार जवानों को चक्मा देका छत के रास्ते से भाग गए। सदर थाना पुलिस ने बताया कि ये दोनों बाल अप्चारी कांकरी डूंगरी उपद्रव मामली में पकड़े गए थे। पुद्यपूर हाईवे पर एक तरफा यातयात करवा कर वाहनों का वागमन शुरू किया। पुलिस ने ट्रॉले को पकड़ने के लिए नाका बंदी करवाई है। शिरिगंगा नगजिला मुख्याले पर कच्रा बीनने वाली यूवती से चेड़-चाड़ करने का मामला सामनिया है। पीडिता की मा ने तीन लोगों के खिलाफ महिला थाना में मुकडमा दर्स करवाया है। पुलिस ने बताया कि पीडिता की मा ने रिपोर्ट दी है कि तीन युवक युवती को जबरन सुनसान जगह ले गे और युवती के विरोध करने पर युवकों ने उसके साथ मारपिट की, मारपिट के दौरान युवती के एक पसली और हाथ की हड़ी तूट गई, पुलिस मामला दर्स का जांच शुरू कर दी है, जोद पुजले के लोहवट थानक शेतर के राजाला गाम में कल्योगी पत्नी की शरमना करतूथ सामने आई है, चांकरी के इंसर पत्नी ने पती को रास्ते से हटाने के लिए बदमाश्यों को बुलवा कर पती पर हमला करवा दिया, सूशना पर पुलिस मौके पर पहुँची, पुलिस ने बताया कि हमले में घंबीर घायल मुलताना, राम ने इलास के दुरान दम तोड़ दिया, पत्नी के अवैद संबंदों के चलते दोनों में रुजाना जगडे होते थे, मुरतक के भाई ने पत्नी सहित अन्य के खिला सूशना पर पुलिस मौके पर पहुँची, पुलिस ने बताया कि घायलों में तीन बच्चे वे तीन महिलाएं शामिल हैं, पुलिस ने सभी घायलों को जिलास पताल में भरती करवाया है, यह हाथ सा खेतों में मुंगफली एकत्रित करने जाते समया हुआ ताजा तरीन खबरों के लिए फाइटर न्यूस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि नई न्यूस अपडेट होते ही आपके फोन की घंटी बच जाए